Hello friends, welcome to my YouTube study channel Akkipedia. और आज मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ इंडिया प्लस वर्ल्ड ज्योग्राफी के क्वेश्चन, जो कि एनडीए 2018 में पूछे गए थे। प्रश्न पूछा गया था तूफानी चालीसा यानी रोनिंग फोर्टीज के बारे में। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, वे दक्षिणी गोलार्ध के महासागरों में पाए जाने वाले शक्तिशाली पश्चिमी पवन है। दूसरा है, पूर्व से पश्चिम की ओर होने वाले शक्तिशाली वायु प्रवाह का कारण विषुवत वृत्त से दक्षिणी ध्रुव की ओर विस्थापित हो रही वायु और पृथ्वी के घूर्णन का संयोजन तथा वात रोधों की तरह कार्य करने वाली भूसंयुति का आधिक्य होता है, यानी कि वहाँ जमीन ज़्यादा है। तो ये था कथन में। तो आपको बताना है इन दोनों कथन में कौन सा सही है कौन सा नहीं है। और यहाँ ऑप्शन दिया है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक ना ही दो। आंसर दीजिए, वीडियो पॉज करके एक बार अच्छे से कथनों को पढ़िए। तो यहाँ सही आंसर है केवल एक। चलिए अब देख लेते हैं थोड़ा सा गरजता चालीसा या रोरिंग फोर्टीज के बारे में। तो पृथ्वी के दक्षिणी गोलार्ध में यानी 40 डिग्री दक्षिण और 50 डिग्री दक्षिण के अक्षांशों, जो लैटिट्यूड बोलते हैं जिन्हें, के बीच चलने वाली शक्तिशाली पछुआ पवन को हम क्या कहते हैं? गरजता चालीसा यानी रोरिंग फोर्टीज। 40 डिग्री और 50 डिग्री के वजह से हम इसको चालीसा कहते हैं। पश्चिम से पूर्व चलने वाले यह वायु प्रवाह, यानी पश्चिम से पूर्व की ओर चलने वाले इस वायु प्रवाह भूमध्य रेखा से वायु जो है वो दक्षिणी ध्रुव की ओर जाने से और पृथ्वी के घूर्णन से ये रोरिंग फोर्टीज बनते हैं, यानी गरजता चालीसा बनते हैं। कैसे बनते हैं कि जो वायु का प्रवाह है वो भूमध्य रेखा से जो दक्षिणी ध्रुव की ओर जाएंगी तो वो ये बनेगा और पृथ्वी के घूर्णन से भी ये बनेगा रोरिंग फोर्टीज। तो पृथ्वी के 40 और 50 डिग्री दक्षिण अक्षांशों के बीच बहुत कम भूमि है, भूमि क्या वहाँ बहुत कम है और अधिकांश भाग में केवल महासागर ही है, तो जिससे इन पवनों को रोकने वाली पहाड़ियाँ और अन्य स्थलाकृतियाँ अनुपस्थित होती हैं और इनकी शक्ति यहाँ बढ़ती जाती है। लेकिन हमारे दूसरे कथन में कहा गया था कि यहाँ भूसंहितियाँ ज़्यादा हैं, यानी कि ज़मीन ज़्यादा है, तो इसलिए दूसरा कथन वहाँ गलत था, केवल पहला कथन यहाँ सही था प्रश्न में। तो गरजता चालीसा जो है वो हवाओं से यहाँ की लहरें भी कभी-कभी तेज वायु प्रवाह से उत्तेजित होकर भयंकर ऊंचाई पकड़ लेती है और इन लहरों के बावजूद मशीनीकरण के युग से पूर्व यूरोप से ऑस्ट्रेलिया जाने वाली जो नौकाएं होती थी वो 40 डिग्री से दक्षिण आकर अपने पालों द्वारा इन गतिशील हवाओं को पकड़कर तेजी से पूर्व की ओर जाने में यह लाभ उठाया करती थी। That's all. अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, विषुवत वृत्त के आसपास का निम्न दाब वाला जो क्षेत्र है वो डोल्ड्रम होता है और जहां सनातन पवन शांत होते हैं। और सेकंड है, चिनूक तप्त और शुष्क पवन है जो शीत ऋतु में बहती है और इस कारण अल्प समय में यह ताप बढ़ा देती है। तो कथनों को अच्छे से देखिए, वीडियो पॉज करके अपना आंसर सोचिए और आपको बताना है कि इनमें से कौन-कौन से कथन सही हैं। यहाँ ऑप्शन दिए हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना एक और ना ही दो। अपना आंसर सोचिए। तो यहाँ सही आंसर है सी।
दोनों ही कथन यहाँ सही हैं। चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं अब डोलड्रम्स के बारे में। तो भूमध्य रेखा के दोनों ओर 10 डिग्री अक्षांशों तक निम्न वायु दाब की जो पेटी होती है, यानी भूमध्य रेखा के दोनों ओर कहाँ तक? 10 डिग्री अक्षांशों तक जो निम्न वायु दाब की पेटी होती है, उसे ही हम यहाँ क्या पवनें शांत होती हैं, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं? डोलड्रम कहते हैं। यहाँ पवनें शांत होती हैं, इसीलिए इसे हम शांत पेटी या डोलड्रम कहते हैं। उच्च ताप के फलस्वरूप वायु गर्म होकर विषुवतीय क्षेत्र पर ऊपर की ओर उठती है और विषुवतीय निम्न दाब जो है वो पेटी का निर्माण करता है। विषुवतीय निम्न दाब पेटी का निर्माण करती है ये वायु जब ऊपर की ओर उठ जाती है अधिक तापमान होने के कारण, जो भूमध्य रेखा से लगभग 10 डिग्री उत्तर और 10 डिग्री दक्षिण तक विस्तृत हो जाती है। डोलड्रम निम्न वायुमंडलीय दाब वाली विषुवतीय पेटी है, जहाँ उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें अभिसरण करती रहती हैं। चलिए अब थोड़ी सी व्याख्या देख लेते हैं चिनूक पवन की। तो पर्वतीय ढाल के सहारे चलने वाली जो गर्म और शुष्क हवा है वो संयुक्त राज्य अमेरिका में यह चलती है। चिनूक, चिनूक जो है ये संयुक्त राज्य अमेरिका में चलती है और यह पवन जो है वो रॉकी पर्वत की पूर्वी ढाल में, जैसे पर्वत की पूर्वी ढाल दिखाई दे रही है आपको, हाँ, पूर्वी ढाल में कोलोराडो से और उत्तर में कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया तक यह चलती है। इस हवा के आगमन से तापक्रम में अचानक बढ़ने लगता है। इस हवा के आगमन से जो तापक्रम है वो अचानक बढ़ने लगता है और कभी-कभी तो यह तापमान जो है वो 35 डिग्री फ़ारेनहाइट तक बढ़ जाती है, जिसके फलस्वरूप धरातल पर बर्फ अचानक पिघलने लगती है। और यह पशुपालकों के लिए लाभदायक होती है क्योंकि इससे बर्फ पिघल जाती है और घास उग जाती है। इस कारण इस पवन को हिमभक्षी भी कहते हैं। ची, इसको चिनूक पवन को हम क्या कहते हैं? हिमभक्षी पवन भी कहते हैं। तो ये इसका डायग्राम है, आप देखिए इसको गौर करके। प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन सा एक विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल है? ऑप्शन में Atacama, Gobi, Sahara, Kalahari. Video pause करके अपना आंसर दीजिए और यहाँ ऑप्शंस का हिसाब से बताना है कि विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल ऑप्शन के हिसाब से। तो यहाँ सही आंसर है अताकामा, अताकामा मरुस्थल। चलिए अब व्याख्या देख लेते हैं अताकामा मरुस्थल की। अताकामा मरुस्थल जो है वो दक्षिण अमेरिका में स्थित एक लगभग शुष्क पठार है और यह चिली देश में है। इसका विस्तार एंडीज पर्वतमाला के पश्चिम में महाद्वीप के प्रशांत तट पर लगभग 1000 किलोमीटर की दूरी तक है। तो उत्तरी चिली में स्थित अटाकामा मरुस्थल का कुल क्षेत्रफल लगभग एक लाख पाँच हजार किलोमीटर वर्ग है। प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखित में कौन सा एक बाघ के आंतरिक यानी क्रांतिक यानी क्रिटिकल आवास के क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है? क्रिटिकल आवास के क्षेत्रफल के आधार पर तो भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य। ऑप्शन में मानस, पक्के, नागार्जुन सागर, श्रीशैलम, पेरियार। वीडियो पॉज करके आंसर दीजिए।
तो यहाँ सही आंसर है नागार्जुन सागर श्रीशैलम। देखिए श्रीशैलम टाइगर रिजर्व जो है इसे वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में प्रोजेक्ट टाइगर के तहत टाइगर रिजर्व संरक्षित किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में श्रीशैलम टाइगर रिजर्व को। अब बात कर लेते हैं जो नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व है, इसकी लोकेशन ये आंध्र प्रदेश में है और ये आंध्र प्रदेश के पाँच जिलों में फैला हुआ है। नालगोंडा, महबूब नगर, कुरनूल, प्रकाशम और गुंटूर जिलों आदि में ये फैला हुआ है। और ये जो भारत का सबसे बड़ा बाघ आरक्षित क्षेत्र है। प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखित में कौन सा एक तटीय निक्षेपण लक्षण नहीं है? ऑप्शन में टॉम्बोलो, बालू रोधिका, स्टैक या स्पिट। वीडियो पॉज करके आंसर दीजिए। तो यहाँ स्टैक है, ये तटीय निक्षेपण नहीं है। देखिए ये है किसी भी तट के भाग की शब्दावली। जो तटीय भाग होते हैं, जहाँ समुद्र तट होते हैं, तो वहाँ की शब्दावलियाँ हैं, बे, लेगून, स्पिट्स, टोम्बोलो, ये सब चीज़ दिखाया गया है कि ये जो स्थलाकृतियाँ हैं ये इनके नाम हैं। और अब ये देख लेते हैं, ये जो है ये है टोम्बोलो, ये जो बना हुआ है ये टोम्बोलो है, ये मिट्टी का सा। और ये है बालू रोधिका, इसको सैंड बार भी बोलते हैं, बालू रोधिका। और ये है स्टैक। तो हमें से प्रश्न में पूछा गया था कि तटीय निक्षेपण यानी कि तट पर जो मिट्टी का जमाव होता है उसका उदाहरण कौन सा नहीं है, तो ये स्टैक है। स्टैक क्या एक ऊर्ध्वाधर है, बीच समुद्र में एक लंबी चट्टान, खड़ी चट्टान जिसे हम स्टैक बोलते हैं, तो ये वो है डिपॉजिट है, जबकि वो तटीय डिपॉजिट का भाग नहीं है। और ये है स्पिट। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखित में कौन सा तटीय अपरदनी लक्षण है? ऑप्शन में है खांच या नॉच, सेकंड तटीय मेहराब, या फिर भृगु जिसको इंग्लिश में बोलते हैं क्लिफ, और फोर है हुक। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर आपको सही उत्तर बताना है उनका, कौन कौन से ऑप्शन सही है यहाँ पर। तो वीडियो पॉज करके एक बार अच्छे से क्वेश्चन को देखिए और अच्छे से उसके ऑप्शंस देखिए और आंसर दीजिए अपना। तो यहाँ सही आंसर है फर्स्ट ऑप्शन, एक दो और तीन। ये फर्स्ट ऑप्शन यहाँ बिल्कुल सही है, एक दो और तीन। देखिए तटीय अपरदन जो है ये भारत में बहुत बड़ी समस्या है और जो तटीय अपरदन होता है वो होता है कि मृदा का एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहकर चला जाना। तो भारत की जो तटरेखा का 40% जो हिस्सा है वो तटीय अपरदन की समस्या से ग्रस्त है और इसकी जो प्रमुख कारण है वो है खनन और निष्कर्षण जैसी विधियाँ, उसके कारण तटीय अपरदन हो रहा है। अगला प्रश्न, शैलों का रासायनिक अपक्षय किस प्रकार के स्थानों पर काफी ज्यादा होता है? और पहला ऑप्शन है शीत और शुष्क जलवायु वाले स्थान, उष्ण और आर्द्र जलवायु वाले स्थान, उष्ण और शुष्क जलवायु वाले स्थान, शीत और आर्द्र जलवायु वाले स्थान। वीडियो पॉज करके अपना आंसर दीजिए।
तो यहाँ सही आंसर है उष्ण और आर्द्र जलवायु वाले स्थान पर ही रासायनिक अपक्षय होता है शैलों का। देखिए अब बात कर लेते हैं अपक्षय की। जो अपक्षय होता है यानी वेदरिंग बोलते हैं इसको इंग्लिश में, तो वह प्रक्रिया जिसमें, जिसके द्वारा पृथ्वी की सतह पर मौजूद चट्टानों में टूट-फूट होती है, उसे ही हम क्या कहते हैं, अपक्षय कहते हैं। यह अपरदन से बिल्कुल अलग है, क्योंकि इसमें टूटने से निर्मित जो भूपदार्थ हैं वो एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरण या परिवहन नहीं होते हैं, और जबकि अपरदन में मृ-, मृदा एक जगह से दूसरे स्थान पर परिवहन होती है। तो ये इसलिए अपक्षय से अपरदन अलग है। तो आमतौर पर इसे एक जटिल प्रक्रिया माना जाता है, अ, जिसमें वातावरण का तापमान, नमी, चट्टान की संरचना, दाब और विविध रासायनिक और जैविक कारक एक साथ मिलकर कार्य करते हैं। तो इसी का एक रूप है रासायनिक अपक्षय, उसके बारे में बात कर लेता हूँ। और रासायनिक अपक्षय जो होता है वो साधारणतः ऑक्सीकरण विधि द्वारा होता है। जब ऑक्सीजन गैस का संयोग जल से होता है और उसका संपर्क चट्टानों से होता है तो ऑक्सीकरण का प्रभाव अधिक होता है। उनमें क्या है कि ऑक्सीजन का प्रभाव अधिक होता है और ऑक्सीकरण विशेष रूप से उष्ण और आर्द्र जलवायु प्रदेशों में ही होता है। जो हमारा क्वेश्चन में ऑप्शन पूछा गया था कि ये जो रासायनिक अपक्षय होता है वो सबसे ज्यादा किस स्थान पर होता है, तो वो होता है उष्ण और आर्द्र जलवायु प्रदेशों में होता है। देखिए यूपीएससी जो है वो प्रश्नों में हिंदी के टफ वर्ड्स का यूज करती है, तो हमें इनसे देख के घबराना नहीं है, बल्कि इनको समझना है। तो अगला प्रश्न देखिए, रिंग ऑफ फायर, अग्निवलय, जो रिंग ऑफ फायर है उसके बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं और कौन से गलत हैं, ये आपको बताना है। पहला ऑप्शन, यह है अभिसरण पट्टिका सीमाओं का क्षेत्र है। दूसरा, यह एक सक्रिय भूकंपी एवं जल ज्वालामुखी क्षेत्र है। तीसरा, यह गहरी गंभीर खाई से संबंधित क्षेत्र है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। आपको बताना है इनमें से कौन कौन से ऑप्शन सही हैं। वीडियो पॉज करके अपना आंसर दीजिए। और जो वर्ड्स आपको हिंदी में टफ लग रहे हैं उनको आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं। यहाँ ये क्वेश्चन इंग्लिश में दिया हुआ है, जो आपको बेटर लगे आप उस ऑप्शन को चुनिए। तो यहाँ आप अपना आंसर दीजिए। तो यहाँ ये तीनों जो कथन है ये बिल्कुल सही है, यहाँ पर तीनों कथन ही यहाँ पर सही हैं। देखिए ये जो क्षेत्र है ये रिंग ऑफ फायर का क्षेत्र है, ये प्रशांत महासागर का क्षेत्र है जहाँ कई ज्वालामुखी विस्फोट और भूकंप आते हैं। इस क्षेत्र में चार सौ बावन से अधिक तो ज्वालामुखी हैं, यानी यहाँ विश्व के ज्वालामुखियों का पचहत्तर परसेंट है और इसके अलावा विश्व के इक्यानवे परसेंट भूकंप इसी क्षेत्र में आते हैं। तो ये जो मैप में नक्शा दिखाया दिया है ये प्रशांत महासागरीय क्षेत्र का है, तो इसी को हम रिंग ऑफ फायर, देखिए अपने तरीका से यहाँ पे लिखा हुआ है रिंग ऑफ फायर बताया गया है। और ये इसके चित्र हैं ज्वालामुखी वगैरह के जो इस क्षेत्र में पाए जाते हैं। तो लिथोस्फेरिक प्लेटों की गति और टकराव के कारण रिंग, रिंग ऑफ फायर विकसित हुआ है। ये किसके कारण विकसित हुआ है? लिथोस्फेरिक प्लेटों की गति और टकराव के कारण ही रिंग ऑफ फायर विकसित हुआ है। इस क्षेत्र में कई टेक्टोनिक प्लेटें हैं जो लगातार क्रिया करती हैं और इन्हीं प्लेटों की गति के दौरान निकलने वाली जो ऊर्जा है वो ही भूकंप और ज्वालामुखी का कारण बनती है। ये आप अच्छे से जानते हैं।
प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी हिमालय वनस्पति जाति 1800 से 2600 मीटर की ऊंचाई के बीच पाई जाती है? ऑप्शन में साल, चीड़, स्प्रूस, देवदार। वीडियो पॉज करके अपना आंसर दीजिए। तो यहाँ सही आंसर है देवदार, डी ऑप्शन यहाँ सही है। हिमालय क्षेत्र में 3000 से 5000 मीटर की ऊंचाई वाले भागों में शीतोष्ण कटिबंधीय वनों की अधिकता है और ऐसे वनों में चीड़, देवदार, ब्लू पाइन आदि वृक्ष मिलते हैं। प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी कावेरी नदी की सहायक नदी नहीं है? ऑप्शन में हेमावती, अर्कावती, इंद्रावती और अमरावती। वीडियो पॉज करके अपना आंसर दीजिए सभी। तो यहाँ सही आंसर है इंद्रावती। इंद्रावती जो है वो गोदावरी नदी की सहायक नदी है, ना कि कावेरी नदी की। तो यहाँ सी ऑप्शन सही नहीं है। चलिए देख लेते हैं कावेरी नदी के बारे में। कावेरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा भी कहते हैं और कावेरी जो है वो कर्नाटक तथा उत्तरी तमिलनाडु में बहने वाली एक बारह महीने वाली नदी है। यह पश्चिमी घाट के पर्वत ब्रह्मगिरी से निकलती है और इसकी जो लंबाई है वो 800 किलोमीटर है और यह जो है दक्षिण पूर्व में प्रवाहित होकर कावेरी नदी बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। और ये जो कावेरी नदी के किनारे बसा हुआ शहर कौन सा है? तिरुचिरापल्ली। तिरुचिरापल्ली जो है वो हिंदुओं का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है। इसके पानी को लेकर राज्यों में विवाद होता रहता है और इस कावेरी नदी पर तमिलनाडु में होगेनक्कल जलप्रपात तथा कर्नाटक राज्य में भारचुक्की और बालमुरी जलप्रपात स्थित हैं। और इसकी बात करें तो उपनदियों के बारे में या सहायक नदियों के बारे में तो हेमावती, अर्कावती, भवानी, अमरावती और काविनी इसकी मुख्य सहायक नदियाँ उपनदियाँ हैं। प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में कौन सी दशा या दशाएँ चाय की कृषि के लिए अत्यावश्यक है? ऑप्शन में उष्णकटिबंधीय और उपोष्ण जलवायु, 150 सेंटीमीटर से 250 सेंटीमीटर परास वाली भारी वर्षा और मृदा में अच्छी मात्रा में चूना होना चाहिए। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर आपको सही उत्तर चुनना है और आपको बताना है कि इनमें से कौन से ऑप्शन सही है। वीडियो पॉज करके अपना आंसर दीजिए, बताना है कौन कौन से कथन यहाँ सही है। तो यहाँ सही आंसर है केवल एक और दो, यानी तीसरा कथन यहाँ गलत है। तो यहाँ पर उष्णकटिबंधीय और उपोष्ण जलवायु और 150 से 250 मीटर की वर्षा चाहिए यहाँ पर। देखिए, जो चाय का पौधा है वो उष्णकटिबंधीय और उपोष्ण जलवायु में ही ज़्यादातर पनपता है और इसके लिए 150 से 250 सेंटीमीटर की वर्षा चाहिए होती है। और चाय को जो है वो अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है। पत्तियाँ चुनने का जो मौसम होता है वो वर्ष में तीन से चार बार चलता है और जो इसका तापमान है वो 21 डिग्री सेंटीग्रेड से 27 डिग्री सेंटीग्रेड तक उपयुक्त है इसके लिए, चाय के पौधे के लिए। 21 डिग्री सेंटीग्रेड से 27 डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान होना चाहिए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थानीय पवन है जो साइबेरिया से बाहर की ओर प्रवाहित होता है? यहाँ पवनों को बताया गया है। पहली है बोरा पवन, दूसरी है पूर्गा, तीसरी है मिस्ट्रल और चौथी है हिमझंझावत या ब्लिजार्ड बोलते हैं जिसको।
तो यहाँ वीडियो पॉज करके अपना आंसर दीजिए, जो कौन सी वो स्थानीय पवन है जो साइबेरिया से बाहर की ओर प्रवाहित होती है? तो पूर्गा जो है वो बाहर की ओर प्रवाहित होती है और ये सब अंदर की ओर। देखिए आपको नक्शे में दोनों पवनें दिखाई गई हैं, ऊपर ऊपर बोरा दिखाई हुई है और मिस्ट्रल दिखाई हुई है। रेड से एरो से बोरा है और नीले से एरो से यहाँ पर मिस्ट्रल पवन है, ये जो स्थानीय पवन है। तो बात कर लेते हैं बोरा के बारे में। उत्तरी पूर्वी दिशा से, ये उत्तर पूर्वी दिशा है, वहाँ से चलने वाली ठंडी और तेज गति से चलने वाली जो स्थानीय पवन है वो उसका नाम बोरा बोरा दिया है यहाँ पर। और शीतकाल में लगभग छत्तीस दिन ये चलती है, एक महीने के लगभग ये चलती है। कभी कभी इसकी गति जो है वो सौ किलोमीटर प्रति घंटे तक हो जाती है। तो ये एड्रियाटिक सी की तरफ आती है ये बोरा जो पवन है ये। अब बात करते हैं इसके अलावा मिस्ट्रल की। मिस्ट्रल जो है, जो ये नीले एरो से आ रही है, तो शीतकाल में यह उत्तर से दक्षिण को चलने वाली मिस्ट्रल की जो है ये हवा है और इसकी गति कभी-कभी 100 किलोमीटर प्रति घंटे तक हो जाती है। इसके आने पर कभी-कभी घना कोहरा भी पड़ता है। तो यहाँ पर ये देखिए, ये जो पवन है ये बोरा पवन है और ये जो है ये मिस्ट्रल पवन है। ये जो दृश्य है ये मिस्ट्रल पवन का है। देखिए चित्र में आपको जो ये बर्फीला तूफान दिखाई दे रहा है, इसी का नाम है ब्लिजार्ड। और यह जो है ये यूएसए, कनाडा, साइबेरिया क्षेत्र यानी उत्तर ध्रुवीय क्षेत्र में ही यह प्रवाहित होती है। और उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो प्लीज़ पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।